हाँ जी, ये है गोभी, फूल गोभी। इसे हमने छीला, वॉश किया और फिर इसे कद्दूकस कर लिया इस तरीके से। अब इसका हम दम घोंट देंगे। अरे भाई, दम घोंटने का मेरा मतलब ये नहीं है, मेरा मतलब है इसे निचोड़ कर इसका पानी अलग कर देंगे और निचोड़ने के बाद इस गोभी को दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। गोभी को जब हम बाउल में रख लेंगे, फिर एक छोटी सी प्याज लेंगे, एक छोटी सी प्याज चॉप करके डाल देंगे इसमें और दो लहसुन की कली चॉप करके डाल देंगे। इसमें हरी मिर्च एक चॉप करके डाल देंगे और अदरक कद्दूकस करके डाल देंगे, धनिया पत्ती चॉप करके डाल देंगे और फिर इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे जीरा थोड़ा सा और एक पिंच डालेंगे हल्दी पाउडर और इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, जिससे कि इसमें जो मॉइस्चर है वो ये धनिया सोख लेगा। फिर इसमें डालेंगे काला नमक और सादा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और लाल मिर्च पाउडर भी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। अगर ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो तो मिर्च की मात्रा बढ़ा सकते हो। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए, क्योंकि जब मैं नई वीडियो डालूँगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे सबसे पहले आएगी। और अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पे देख रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और फेसबुक इंस्टाग्राम पे देख रहे हो तो इसे फॉलो ज़रूर करना और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब हम एक लोई लेंगे आटे की, जो कि आटा पहले से ही गूँथ के रखा था मैंने, और उस लोई की छोटी सी रोटी बेलेंगे और जो हमने गोभी की फिलिंग तैयार की थी इसमें भर लेंगे। फिलिंग को भरने के बाद जिस तरीके से मैं रोटी को बंद कर रही हूँ उसी तरीके से आप भी कीजिए। फिर इसे हाथ से प्रेस करने के बाद हाथों में लेके हथेलियों की सहायता से थोड़ा सा इसको बढ़ा लेंगे। बढ़ाने के बाद थोड़ा सा चोकर लगा के रोटी में और इसे हाथों से प्रेस करते हुए फिर बेलन से बेल लेंगे। यदि हम हाथों से प्रेस नहीं करेंगे तो बीच में आटा रह जाएगा और रोटी अच्छे से नहीं बेल पाएगी और गोभी अच्छे से सारे में फैल नहीं पाता है। फिर इसे गरम तवे पे डाल के और घी लगा के अच्छे से अलट पलट करते हुए एक कुरकुरा सा पराठा तैयार करेंगे और इसे आप अपने इच्छा के अनुसार किसी भी चीज़ से सेक सकते हैं। चाहे तो आप ऑयल में सेक सकते हैं या फिर बटर लगाकर सेक सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या चीज़ लगाकर इसको सेक सकते हैं। और इसे अलट पलट करते हुए थोड़ा सा स्पैचुला से प्रेस करते हुए और अच्छे से ये सिक जाएगा कुरकुरा।
इसे आप बच्चों को ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हो, लंच बॉक्स में भी रख के खिलाने के लिए दे सकते हो। ये बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। इसे आप चटनी के साथ और केचप के साथ भी खा सकते हो। वैसे इसे अगर आप चाय के साथ खाओगे तो इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। ये चाय के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। इसके ऊपर आप बटर डाल के भी खाओगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा। ये बहुत ही ज़्यादा healthy होता है। इसे आप बच्चों को ज़रूर खिलाइए, बड़े भी खाइए और आप खाइए, दूसरों को भी खिलाइए। आप भी खुश, मैं भी खुश। फिर से आऊँगी मैं नई वीडियो के साथ ritukikitchen में। Good bye.